Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. इस वीडियो में हम महासागर एवं सागर इस टॉपिक के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है, ये आप जानते ही होंगे। विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो विश्व का सबसे छोटा महासागर है आर्कटिक महासागर। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, विश्व का सबसे छोटा महासागर है आर्कटिक महासागर। किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? छिपता हुआ महासागर कहा जाता है आर्कटिक महासागर को, और यही सबसे छोटा महासागर भी है। किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रवाल भित्ति प्रशांत महासागर की प्रमुख विशेषता है। विश्व के चार सबसे बड़ी महासागरों में कौन शामिल नहीं है? तो अटलांटिक महासागर ये चार सबसे बड़े महासागरों में शामिल नहीं है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विश्व की सबसे गहरी खाई मेरियाना ट्रेंच, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये कहाँ पर है? ये प्रशांत महासागर में स्थित है। क्वेश्चन अक्सर आता है ये कि मेरियाना ट्रेंच या फिर मेरियाना गर्त सबसे गहरी खाई है, ये किस महासागर में स्थित है? तो ये प्रशांत महासागर में स्थित है। अगला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों ही क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है ring of fire. Ring of fire मतलब अग्नि वलय किस महासागर में पाई जाती है? ये प्रशांत महासागर में। इसको अग्नि वलय क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक ज्वालामुखी है, सर्वाधिक ज्वालामुखी है इसमें, इसलिए इसको अग्नि वलय कहा जाता है। तो रिंग ऑफ फायर अग्नि वलय प्रशांत महासागर में पाई जाती है और मेरियाना ट्रेंच ये भी प्रशांत महासागर में पाया जाता है। अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा गर्त कौन सा है? तो उसका गहरा गर्त है प्यूर्टो रिको ट्रेंच। ये भी आपको याद रखना है, प्यूर्टो रिको ट्रेंच, क्योंकि अक्सर क्या होता है मेरियाना ट्रेंच हमको याद होता है, तो हमको ये याद रखना है कि प्यूर्टो रिको ट्रेंच अटलांटिक महासागर में स्थित है। विश्व का सर्वाधिक चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट किस महासागर में है? तो वो है आर्कटिक महासागर में। वर्तमान भूमध्य सागर को किस प्राचीन महासागर का अवशेष माना जाता है? तो वर्तमान भूमध्य सागर को टेथिस महासागर, टेथिस महासागर का अवशेष माना जाता है। और जो राजस्थान में, इंडिया में थार का मरुस्थल है, उसको भी टेथिस महासागर का अवशेष ही माना जाता है। द ग्रेट ओशन ट्रेड मार्ग किस महासागर से होकर गुजरता है? तो इसका करेक्ट आंसर है उत्तरी उत्तरी अटलांटिक महासागर से। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। द ग्रेट ओशन ट्रेड मार्ग ये उत्तरी अटलांटिक महासागर से होकर गुजरता है। बरमूडा ट्रायंगल जो कि एक फेमस ट्रायंगल है, ये किस महासागर में है? ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में है बरमूडा ट्रायंगल। समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग कितने प्रतिशत घेरे हुए हैं? तो सत्तर प्रतिशत भाग समुद्र घेरे हुए हैं पृथ्वी की सतह का।
कौन सा महासागर, कौन सा सागर महासागरीय मरुभूमि के रूप में अभिहित किया जाता है? तो वो है सारगेसो सागर। सारगेसो सागर कहाँ पर है? ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में है, ठीक है। तस्मान सागर किसके मध्य अवस्थित है? तस्मान सागर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के मध्य में स्थित है, ठीक है। ये जो छोटे छोटे सागर हैं इन पर अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जैसे कि तस्मान सागर, अरल सागर, मृत सागर, भूमध्य सागर, तो ये आपको याद रखने हैं। तस्मान सागर ये किसके मध्य में है? ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के मध्य में है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के मध्य में है तस्मान सागर। किस सागर की सीमाएं तीन महाद्वीपों को स्पर्श करती हैं? तो करेक्ट आंसर है इसका बेरिंग सागर। बेरिंग सागर की सीमाएं तीन महाद्वीपों को स्पर्श करती हैं। कौन सा सागर स्थलबद्ध है? तो करेक्ट आंसर है इसका अरल सागर। अरल सागर स्थलबद्ध है और इससे जो किनारे पर देश लगते हैं वो है कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान, ये आपको याद रखने हैं। किस सागर का तट नहीं है? तो वो है सारगेसो सागर, इसका तट नहीं है। ये कहाँ पर है? सारगेसो सागर ये उत्तरी अटलांटिक सागर में है, उत्तरी अटलांटिक सागर में। तुर्की के उत्तर में क्या है? तुर्की के उत्तर में है काला सागर। तुर्की के उत्तर में है काला सागर, ठीक है। तुर्की के उत्तर में काला सागर है, ये भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। विश्व, अगला क्वेश्चन है, कौन सी समुद्री नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में। तो कील नहर, कील नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है। विश्व में किस खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है? तो करेक्ट, करेक्ट आंसर है इसका हडसन की खाड़ी की। हडसन की खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है। सारगेसो सागर किस लिए प्रख्यात है? समुद्री शैवाल से स्थिर जल हेतु सारगेसो सागर प्रख्यात है। सबसे लवणीय सागर कौन सा है? तो मृत सागर सबसे लवणीय है। जॉर्डन और इजराइल के मध्य मृत सागर स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। सेलीबीज सागर जहाँ है वह कौन सा है? तो सेलीबीज सागर आर्कटिक महासागर में स्थित है। सबसे छोटा महासागर कौन सा है? वो आर्कटिक महासागर ही है। 90 ईस्ट रोज ये कहाँ पर स्थित है? तो ये हिंद महासागर में है, 90 ईस्ट रोज, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आकस्मिक बाढ़ का संबंध किससे है? तो आकस्मिक बाढ़ का संबंध सुनामी से होता है। जिस महासागर से सारगेसो संबंधित है वह है, तो वो उत्तरी अटलांटिक महासागर से है। सारगेसो सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित एक क्षेत्र है। यहाँ पर सारगेसम नाम की वनस्पति बहुलता में पाई जाती है, जिसके कारण इसका नाम सारगेसो सागर पड़ा है। और यह कहाँ पर है? उत्तरी अटलांटिक महासागर में। तो अगर आपको सागर से संबंधित क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।